नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है हर्शी देदी 8 दिसम्मर 2020 के डेली एडिटोरल डिस्कुशन में आपका सौगत है देखते हैं आज कौन-कौन से इंपोर्टेंट एडिटोरल डिस्कुस करेंगे पहला आपके सामने है इस आर्टिकल को अब बात करो दोस्तों तो जीन ड्रीस साब ने लिखाए यह विजिटिंग प्रोफेसर है डिपार्टमेंट ओफ एकनोमिक्स राची उनिवर्स्टी के इन्होंने लगबग एक से दो महिने पहले एक स्कीम प्रपोस की थी दा हिंदू में जिसका नाम था Decentralized Urban and Training यह एक्चुली में एक अर्बन स्कीम है जहां पर अर्बन एरियाज में नरेगा जैसी जॉब अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करी जा सकती इस आर्टिकल में इस स्कीम की तो अच्छा ही बता ही रहें साथ साथ अर्बन एरियाज में इस स्कीम के थुरू वोमेंस को जदा इंप्रोईमेंट दिया जै इसके बारे में बात कर रहें तो इस आर्टिकल को देखेंगे Next है The Ground has fallen out from beneath the farmer's feet देखिये Farm बिल्स के अगेंस जो farmer agitation चल रहा है उसमें हर इंसान अपनी अपनी तरह से criticize कर रहा है अपनी अपनी तरह से उसको आपके सकते हैं कि favor कर रहा है लेकिन यहां पे 3 से 4 points Novel points मैं आपको बता दूँगा जो की अलग मुझे लगे और आगे बढ़ूँगा ठीक है तो किस बेसिस पर फार्मर्स के अगेंस्ट ये बिल है इसके तीन-चर पॉइंट समलगे आपके देख लेंगे फिर रीबिल्डिंग फॉम डब्री रीबिल्डिंग फॉम डब्री में ये बढ़े हैं तो ट्रम्प ने जो आईसो लेशनिस्ट एरा शुरू किया कि डबलु एचो को छोड़ दिया फिर बोला मेक्सिको के साथ दिवाल बनाएंगे इस तरीके की जो चीजे हैं भले ही इसको बाइडन खतम कर दें बट कहीं न कहीं अमेरिकन सोसाइटी अंदर से पो नेक्स्ट है ट्रांस्परेंसी इस वाइटल यहाँ पर आप देखें इंडिया में फाइजर जो कंपनी है उसने अपनी वैक्सीन के एमर्जेंसी यूज ऑथराईजेशन के लिए अप्लाई कर दिया है मैंने करेंट अपनी स्कौर गया था उसके पूने बेस सेरम करने की बात करो क्या इतनी तेजी से इंप्लेमेंट करना सही होगा यहाँ पर नियम बता रखें कि यूएस का जो फूर एंड्मिनिस्टेशन डिपार्टमेंट है उसने प्रॉपर एक गाइडलाइन बता रखें कि यह होगा तो हम इमर्जेंसी यूज अप्लाई कर देंग इंडिया में ऐसा कुछ भी नहीं तो यूएस की जो गाइडलाइन से इंडिया में ऐसा कुछ भी नहीं और इस समय पे लंडन बेस्ट वैक्सीन कॉन्फिदेंस रिपोर्ट क्या बोलती है कि यह लोगों का सोचना है वैक्सीन के बारे में इन सब चीजों को हम लोग इस आर लेकिन अब अगर रजनी कान जी यहां पर एंट्री मारते हैं तो ओवर ओल तमयल पॉलिटिक्स वैरी कर जाएगी बदल जाएगी खाफी तो यहां पर जो रजनी कान जी की पॉलिटिक्स में एंट्री है कोशिश करूँगा मैं इसके उपर एक अलग सी वीडियो बना के आ दिया है बट अंदर से प्रोटीन के स्ट्रेक्चर को एक इस तरीके से मेजर करेंगे उसके बारे में ज्याद़ कुछ बताया है नहीं तो सीधे सीधे यह आर्टिकल आपको समझ में नहीं आएगा इसलिए मैं यहां पर डिसकस नहीं किया है कोशिश करूँगा इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाओं चोकि अब 30 से 40 मिनट का एडिटोर डिसक्रिशन होता है तो उसमें एक लिमिट से ज्यादा मैं चीज़ें इंक्लूड नहीं कर पाता हूँ एक और इंपोर्टन आर्टिकल इन्वेस्टिंग इन इंडिया जियो तो इंडिया में स्किल ड की फीड में क्या क्या हो रहा है तो इन सब चीज़ों को मुलूग डीटेल में आपे डिसकस करेंगे तो आगे बढ़ने से पहले फ्रेंट्स वीडियो पर लाइक का बटन अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजे मेरे दोरा बनाएगे और वी परिशान है लोग लेकिन आप देखो अगर अर्बन पूर को अगर आप रूरल पूर से कंपेर करोगे तो रूरल पूर अपने आपको जदा इंसेक्यूर महसूस करते हैं अर्बन पूर उतना इंसेक्यूर महसूस नहीं करते हैं चोकि अर्बन पूर क्या सोचता है कि मेरे पास बहुत से options हैं तो भाई मैं चाट टिक्की की रिडी लगा दूगा स्नैक्स बेचने लगूँगा ठीक है मुंबई में है तो वड़ा पाव बेचने लगूँगा ठीक है रिक्षा चला लूँगा तो बहुत सी चीजें और टो किसी से उधार पे लूँगा वो चला है तो यह अर्बन पूर की approach होती है बहुत सी आप कहसके सकते हैं opportunities available हैं अर्बन पूर के पास उतनी opportunity आप्लेबल नहीं है बट उब सामल इसमें रिस्क भी बहुत जादा है खत्रे भी बहुत जादा है तो भ़ह उनकी बिमार पढ़ने कर चांसे जादा है गाह में अच्छा महौल है अर्बन एडियाज में अच्छा महौल है नहीं तो इस ने लबया लिए नाला भा किया हैं अब इंजीनिंग का कोर्स करने वाद उसको इंजीनिंग की नौकरी नीमल रही यह थोड़ा और नीचे की लेविट की मिल रही तो यह अटर एंडर इंप्लॉइमेंट फिर बाई कुछ और नुकसान है अर्बन पूर को कुछ कलेक्टिव नुकसान लग गया सब अगर ये अर्बन एडियाज में काम कर रहे हैं और कुछ इमर्जेंसी टाइप की सिचुएशन आ गई तो परेशान भी सबसे आदा यही होते हैं इसलिए अर्बन एलाकों में अच्छे सोशल प्रोटेक्शन की ज़रो थे लेकिन इस अच्छे सोशल प्रोटेक्शन के लिए ज़्यादा ऑप्शन्स है नहीं तो अब यह कह सकते हो कि अगर पब्लिक डिस्टिबिशन सिस्टम को उनिवर्सिलाइज कर दिया जाए अर्बन सिलम्स में तो अच्छी बात है देखें नाशनल फूर्ट सेक्योटी आक्ट के अंदर कम दाम पे राशन बाटा जाता है हमारे देश के गरीबों को तो अगर अर्बन इलाकों में दूसरे शेहरों से आए हुए हैं लोगों को आप राशन बाटा हो जो कि किया ही जा रहा है यूनिवर्सल पीडियस में तो अच्छी बात है तो भई यह कम से कम इनको खाना तो मिल जाएगा लेकिन सिर्फ खाना दे देना सब कुछ नहीं है दोस्तों इम्प्लाइमेंट बेस्ट सपोर्ट इस तो मोस्त इंपोर्टन मतलब आप इनको नौकरियां दो जब इनको नौकरियां मिलेंगे जब यह डेली वैसे पर काम करेंगे तो यह थोड़ा सा दिमाग से स्टेबल रहेंगे और नौकरी देने के दो तरीके हैं एक तो सेल्फ ट आर्गेटिंग दूसरा यह जो काम कर रहे हैं इसके थुरू आप वैलूइबल एसेट्स और सर्विसेस को प्रेड्यूस करो मतलब ऐसा नहीं है कि काम किया और फिर काम कोई यूजी नहीं हुआ मनरेगा में कभी-कभी यह सुनने को आता है कि यह काम किया लेकिन काम की चलते जो स्ट्रक्चर बनाया गया उस स्ट्रक्चर का कोई ग्राउंट पर यूजी नहीं अब यहां पर ऑथर साब जीनरी साब क्या बोल रहे है कि उन्होंने कुछ दिन पहले यह बात सही है मैंने इसी दा हिंदु में एक आर्टिकल चापा था जहां पर एक अर्बन इंप्लॉइमेंट स्कीम प्रपोस की थी ड्रीन साब ने जिसका नाम है डुएट स्कीम डी सेंट्रलाइस अर्बन इंप्लॉइमेंट और ट्रेनिंग स्कीम क्या करेगा इसमें होगा यह कि चाहे आफ पैसा तो इन लोगों को मिलेगा ही यह job stamp यह government किसको देंगी तो job stamp government public institutions को देंगी जैसे कि universities को देंगी hostels को देंगी, schools, hospitals, health centers, museums, libraries, shelters, jails, offices, departments, institutions, transport, corporations, public sector enterprises, neighborhood associations, urban local bodies अब इनको job stamp देने से होगा क्या, देखिए, जब भी इन public institutions में कोई काम की जरौत पड़ेगी और इनको worker hire करना है तो यह public institution worker hire करेंगे, चाहे वो odd job के लिए, तो hospital के अंदर मान लिजे, ठेका देना है, furniture का काम करवाने का, यह bed बनवाने हैं लोहे के, बहुत प्रगार के काम होते हैं दोस्तों, इन सारे public institutions में तो चाहे बड़ी जॉब हो, चाहे छोटे मोटे project हो, किसी भी चीज हो, यह institutions जब लोगों को काम देंगे न, तो उसके बदले में payment कैसे करेंगे, उसके बदले में payment करेंगे job stamps की दुए, तो भाईया, यह जो institutions है, public institutions है, यह लोग payment कैसे करेंगे, बरकर उसको job stamps की दुए, और यह जो job stamp है उसको employer certify करेगा यह नहीं job stamp पहले government ने किसको दी employer को दी और यह employer public authorities है hospital जैसी और employer उसके बाद जब worker से काम करवाएगा तो certify करके वो job stamp worker को देगा जब worker को यह job stamp मिलेगी worker यह job stamp लेकि कहां पहुचेगा सरकार के पहुचेगा और सरकार सीधे worker के account में पैसा डाल देगी यहाँ पर बहुत सारे corruption के charges है chances भी है कि government माल लिजे employer को job stamp दिया अभी चक्कर यह होगा कि government में माल लिजे कुछ corrupt officials बैठें और employers में पी कुछ corrupt लोग बैठें तो दोनों ने आपस में job stamps को फरजी लोगों में बाटके पैसा लोगों के account में transfer करवा दिया और उसको government employees ने as a corruption थोड़ा आपस ले लिया थोड़ा इन employers को मिल गया तो यह इस तरीके की corruption इसमें हो सकते हैं तो इस तरीके की corruption को रोकने के लिए ऐसा बोला है कि independent placement agency बनाई जाएगी who would take the charge of assigning workers to employers यनि कि government ने employers को job stamp दे दिये अभी employer वो job stamp worker को दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं इसलिए employers और workers के बीच में आप एक third party placement agency बनाऊगी इस placement agency के ओपर यह responsibility होगी कि वो यह देखेगा कि क्या employers सही तरीके से सारे job stamps workers को दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं तो ऐसा तो नहीं है कि फरजी workers लाके पैसा अपने आप में बाट रहे हैं और obvious ही बात है इस placement agency के अंदर 2-3 government servants, 2-3 civil society के लोग, proper RTI coverage में आएगा यह सब यह जो approach है इसके बहुत से advantages हैं क्योंकि यहां पर activate हो जाएंगे multisplicity of potential employers वह बढ़ जाएंगे, hospitals, universities, यह जनाना प्रकार के institutions हैं यह सब employers की category में आजाएंगे, इनको special staff की जरूद पढ़ेगे नहीं, यह अपने job stamp के थो अपना काम करवा सकते हैं, productive work भी करवा सकते हैं, सीधे सीधे पैसे मिलेंगे, और duty jobs की कोई कमी नहीं है, ऐसा ही बताए जारे है, मतलब अगर यह इस तरीके की jobs को अगर आप duty jobs jobs time के तुरू introduce कर देते हैं, तो really this is a potential thing, but इसका management बहुत तगड़ा होना चाहिए, management तगड़ा नहीं हो तो इन चीजों को fail होते हैं, यह समय नह साब, वैसे कि और भी बहुत सी उनिवर्स्टीज ने और think tanks ने अपनी अपनी research कर रखिये कि कैसे आप एक urban employment scheme शुरू कर सकते हैं, recently the Hindu में, जब से migrant crisis हुई है, urban employment के लिए बहुत सी आवाजें उठनी शुरू हो गई हैं, ठीक है, उसके बाद, many states have a chronic problem of dismal mentalness of public premises, तो public premises जैस मतब, जो जो भी सरकारी building और सरकारी चीजें हैं, उनका maintenance समय समय पे होना जरूरी है, तो building है टूटी-फूटी है, आप government employers में जाके देखे, state के है, central के आप अंदर गुसोगे, देखोगे, दीवालों में सीलन है, AC से पानी चूरा है, वहीं पे employee बैठा हुआ है, इस तरीक लोगों को दे सकते हैं, और ये काम करवा के maintenance करा सकते हैं, public promises का, तो इसके through भी job आएगी, तो ये सब बाते यहाँ पे अच्छी अच्छी बताई जा रही है, लेकिन अब बात दोस्तों यहाँ पे यह भी है, कि ऐसा होना बहुत मुश्किल है, होना बहुत मुश्किल क्यों है तो, और कहीं न कहीं, ड्यूट के अंदर होगा ये, कि जो less skilled worker है, वो more skilled worker के साथ काम करेगा, तो उसकी skills को जल्दी सीख जाएगा, अब problem यहाँ पर यहाँ पर यह कि जो more skilled workers हैं, जो तगड़े लेवल के आपके carpenter, plumber वगर आए हैं, उनके पास अल्रड़ी बहुत काम ह वो इस scheme में जल्दी आएंगे नहीं, तो उनको financial incentive देने पड़ेंगे इस scheme में आने के लिए, मतलब do it scheme में आने के लिए कर यह implement होती है, एक बाद ध्यान रखेंगा, यह जो do it scheme है यह जीन ड्रीज के दिमाग में है, अभी सरकार के इससे कोई लेना देना नहीं है, do it scheme इस कुछ किया जा सकता है, इससे चीजने अच्छी हो जाएंगे, चलिए ठीक है, फिर भाई, do it के अंदर एक और चीज है, कि भी यह women workers को यहाँ पर priority देनी बहुत सरूरी है, अगर आप women workers को priority तो किस तरीकी priority, जीन ड्री साब यह नहीं बोल रहा है कि आप women को कोटा दे दो, जैसी कि मन्रेगा के अंदर क्या होता है, यह target किया जाता है कि कम से कम one third जो काम है, 33% और दा काम वो women को दिया जाए, यहाँ पर यह नहीं बोल रहा है जीन ड्री साब कि भी आप do it के अंदर one third काम या कुछ कोटा दे दो women को, आप एक कोशिश करो, जितना हो सके उतना आप women को काम दो, जो placement agencies काम को बाट रही है, उनको यह ensure करना चाहिए कि women's को काम मिल रहा है, और जब आप women's को काम दे रहे हो, तो women's को आप काम तरीके से दो, देखिए women दिन भर तो आके काम नहीं कर सकती, उनको अपने बच्चे भी देखने है, अपने घर वाले भी देखने है घर में खाना बनाना है, तो बेटर यह रहेगा कि तीन से चार या पांच घंटे के लिए women को काम दिया, तो घर का सारा काम नेपटा कि वो women आई, उसने काम किया और फिर वापस चली गई, तो आप women को सिर्फ फूल टाइम इंप्लॉमेंट के परस्पेक्टिव से डिएट म टारगेटिंग फीचर होना चाहिए, फिर यह जो डिएट वाली स्कीम है, इसमें जो सेल्फ टारगेटिंग वाला इलिमेंट है, यह बहुत अच्छा है, क्यों? जो कि women's जो की better households है, जो की well of households है, अच्छे घर से हैं, अच्छे घर से मतलब जहां पे पैसे अच्छे कमाते हैं लोग, तो अच्छे पैसे कमाने वाले लोग, अविस्सी बात है, minimum wages पे नहीं पसंद करेंगे, कि भाईया उनके घर से ladies जाएं काम करने के लोगों, चाहेंगे कि किसी अच्छी नौकरी में जाएं, ठीक है, तो अगर self targeting होगी इस डुएट वाले प्रोग्राम में, तो जिन women's को सच में जरुवत होगी, वही apply करेंगे डुएट में, तो ये भी एक अच्छी बात है, और यहाँ पे इस तरीके की schemes की जरुवत है, क्यों, चोकि अगर आप national sample survey का data उठाते हैं 2019 का, तो 15 से 59 years वाले age group में, जो 20% urban women है न, आप किवल वही involved है employment and related activities में, यनि कि 15 से 59 के age group की women, total urban women, only 20% are involved in employment and related activities, अब यहाँ पे किवल women का नुकसान नहीं है, यहाँ पे overall economy का नुकसान है, चुकि अगर आप देश के development की बात करो, तो आप देश का development तब नहीं कर सकते हो, जब 50% of our population is not involved in any sort of employment, समझ के जोस्तों, तो यह सब बातें यहाँ पे बोली जा रही है Next, यह तो काफी important था आपका, women empowerment से related और do it से related, फिर बात करतें, ground has fallen out from beneath the farmers' fleet, the farm acts are farmer unfriendly and in violation of important constitutional safeguards तो अब भाई, Indian farmers का protest चल रहा है, हम सबको पता है, कौन से bills के against चल रहा है, यह भी हमको पता है, तो इसको हमको देखने की जरूत है नहीं अब इन farm bills के आने से नुकसान क्या क्या है, ठीक है, मैं आपको सिर्फ important points बताऊंगा, बाकी यह points आप अपने दिमाग में याद रखेंगा जैसे कि पहली बात तो यह है, कि इस act को center ने पास कर दिया, agriculture एक ऐसा subject है, जो state list के अंदर आता, वैसे यह point में पहले बहुत बार discuss कर चुका हूँ, तो इसमें कुछ नया नहीं है Center has no jurisdiction to rule over agriculture even under the concurrent list, यह बात बिल्कुँ सही है, concurrent list के अंदर भले ही agriculture को डाल दिया गया है बट agriculture की implement के लिए आप नियम कानून बना सकते हैं, बट इस प्रकार का नियम कानून जहाँ पे farmers को सच में अपने आपको इस नियम कानून से connect नहीं कर पा रहें, जब वो अपने आपको इस नियम कानून से connect नहीं कर पा रहें, इसके उपर एक informed debate होनी चाहिए थी, proper debate होने क के बाद, states को convince करने के बाद, आपको यह नियम कानून लेकि आना चाहिए था, अगर आप MSP को लंबा institutionalize नहीं कर सकते हो, तो 5-6 साल के रहें तो करी सकते हो ना, वो नहीं किया गया, फिर अगर आप देखिए, entries 14, entries 18, entries 46, entries 28, यह जो state list के अंदर के entry है न, यह ताकत provide करती है states को, लेकिन कहीं ना कहीं, यहाँ पे ताकत states की compromise की गई है किसके दोरा, center के दोरा, ठीक है भाई, उसके बाद, एक reason तो यह है, दूसरा, second in the way that the acts change all kinds of farming trade into digital contractual terms, reveals how there is an attempt at selling the farmers produce in a language that the farmer Simpson does not know, एक गरीब हर्बू किसान, उसके पास एक बहुत बला company वाला पहुचा, उसना उसक तो उस farmer को वो contract समझ भी नहीं आएगा, ठीक है, उसको नहीं समझ में आगा, ना उसके पास knowledge है, ना उसके पास अक्षा है, उसको हल चलाना, खेज जोतना आता है, उसको contract समझना नहीं आता है, तो पहली बात तो उस contract को समझने के लिए, किसी middleman को hire करेगा, किसी advocate को hire करेग यह middleman, advocate, obviously farmer से पैसा लेंगे, हो सकता है, कोई middleman और advocate, corporates के साथ मिलके farmer को उल्लू बना दे, चोकि corporates को तो उल्लू आ बनानी पाऊगे, तो कि उनके पास बड़े-बड़े CAs or legal experts बैठे है, उल्लू यहाँ पर कौन बनेगा, farmer ही बनेगा, उसके बाद, when such contracts are signed by multinational companies, farmers shall either be forced into paying hefty fees to lawyers, to be able to dissect such contracts for them, or in the alternative, open the floodgates of their exploitation at any time by such companies, बही बाते बोल रहे हैं, exploitation तो यहाँ पर farmers का company के द्वारा होगा ही होगा, उसके बाद अगर आप बात करो, third, two particularly problematic definitions within the acts, when these acts define the farmer, जब भी act के अंदर farmer को define किया जाता है, तो इसमें cropper, laborer, tiller, इनको include नहीं किया जाता है, जैसे for example, कोई एक labor है, जिसके पास पहले किसी जमाने में land हुआ करता था, अब उसके पास land नहीं है, तो वो daily wage पे जाके land पे काम कर रहा है, आज की date में, इंडिया के agriculture sector की बहुत गंदी reality है, एक इंसान जिसके पास उसका खुद का खेत हुआ करता था, उसका खुद का खेत, money lenders क दोरा चीन लिया गया, और अब वो अपने ही खेत में जाके daily wager की तरह काम करता है, 200-300 रुपर per day में, तो अपने आप में ही मतलब आप समझ लिजे कि कैसा लगता होगा उस farmer को, बड़ चलिए, farmer की जो definition है आपकी, इन acts में, उसमें cropper, tiller और laborer included नहीं है, इनको systematically exclude कर दिया गया है इस act से, इसके चलते, इन cropper, laborer और tiller को किसी भी प्रकार का benefit या right नहीं मिलता इन acts के अंदर, और सबसे खास बात यह कि जो farming agreement है, most probably इसको इस प्रकार से बनाया जाएगा, कि भाई, अगर corporate चाहे, या जो sponsor है, देखे, farming agreement में होगा क्या, जदातर cases में, जो corporate है, farmer के स agreement करने को बोलेगा, कि ठीक है भई, हमको इतना, जैसे कि for example, Pepsi नाम की company ले लिए, Coca-Cola नाम की company ले लिए, अब ये companies, farmers के साथ agreement करती है, कि हमको इतना आलू चाहिए, obviously बात है, ये आलू chips में पढ़ता है, ये जो lace waste के packet मिलते हैं, आपको उसमें आलू की chips ही तो होते हैं, तो आलू का major scale पे आपको production करना है, और ये contract दे दिया Pepsi किसी बड़ी company ने किसी farmer को, बाद में Pepsi company के उपर बहुत कुछ हो जाता है, Pepsi company and time पे, yield के basis पे उस produce को लेने से मना कर दे, quality के basis पे उस produce को लेने से मना कर दे, तो farmers के पास बहुत सदा legal options बचते नहीं, एक गरीब किसान एक बड़े corporate से कैसे लड़ेगा, हला कि Pepsi, Coca-Cola जैसी बड़ी company ऐसा करती नहीं है, बट, chances हैं कि कोई छोटे मोटे corporate ऐसा कर दे, ओके, जो इतनी बड़ी companies हैं, वो इस तरीके का fraud नहीं करती हैं, बट हो सकता है fraud, मतलब एक छोटा मोटा corporate, जो पहले बोले कि हम आपसे इतना produce करी नहीं आई, तो हो सकता है, वो किसी environmental basis पे मना कर दे, या फिर, अगर company मान रही है, कि भाईया हमको जल्दी चाहिए, इतनी yield का crop चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, तो मान लीजे देखिए, एक दो hectare का land है, अभी उस दो hectare के land में एक minimum amount of धानी होगेगा, जितना भी उस land की yield होगी, अब एक contract में हो सकता है, corporate किसान से बोल रहा है, कि भाईया, आपके इतने land से मुझे इतना crop चाहिए ही चाहिए, तो यहाँ पर उस farmer के ऊपर pressure आएगा, कि वो अपने land की yield को बढ़ाए, yield मतलब प्रती unit of area, कितना crop उस पे पैदा हो रहा है, ये होती है yield, तो अब इस yield को गलत तरीके से बढ़ाने के लिए हो सकता है, कि farmers pesticides और chemicals का ज़्यादा प्रयोग करने लगे, तो land degradation बढ़ने लगेगा, तो जब corporate का pressure आएगा, कि मुझे इतने से इतना धान चाहिए, तो yield बढ़ाने की कोशिश करेगा, farmer गलत तरीके से, तो ज़्यादा chemical pesticides का इस्तमा contract sign हुआ, एक corporate और farmer की बीचे और बाद में कोई dispute हो गया, तो इस dispute के लिए आप जाओगे कहा, तो अभी के लिए समझ में आ रहा है, sub divisional magistrate, अभी sub divisional magistrate तो already overworked है, दिन में अगर आप कभी sub divisional magistrate बन जाते हो, भवान करे आप बनी जाओ, वैसे तुमें चाहूँगा कि IRS बने, बट चलिए मान लीजे, कुछ लोग IRS नहीं qualify कर पाते हैं, SDM बन जाते हैं, तो SDM भी बहुत अच्छी post है, UP में या फिर राजस्तार ने, बाकी states में, state level के administration में सबसे उपर की post है, SDM के पास काफी काम होते हैं, तो ये काम भी SDM को दिया गया है, कि farmers और corporate की बीचे contract fail हो जाते हैं, तो SDM देखेगा, हलाकि बाद में हो सकता है कि कोई नई legal body बना दी जाए, पर अभी के लिए कोई legal body नहीं नजर आ रही है, तो इन basis में या पर author criticize कर रहा है किसको, इस बात को कि ये भाई जो आपके acts हैं, जो farm acts हैं, जो कि farmers की authority को यहाँ पे खीचने की कोशि कर रहे हैं उसको, तो ये article लिखा है, KTS तुलसी जी ने, senior advocate है और member of parliament भी है, ठीक है दोस्तों, तो ये है, और तनेसा पुरी जी ने भी input दी है, ये chambers of KTS तुलसी में associate है, कुल मिला के अब आप ये समझ लीजे, कि farm bills में इस समय पे हमारे political sector में दो sections बने हुए, एक जो ruling party की favor में हैं, वो इस farm bills को support कर रहे हैं, एक जो ruling party के against में हैं, वो इस farm bills को oppose कर रहे हैं, क्या सही, क्या गलत, ये आप खुद अपने दिमाग से सोचिए, transparency is vital, safety and efficiency data must be known before emergency use authorization for vaccine, क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, अभी आपने सुना ही होगा, Pfizer ने अपनी vaccine के emergency use के लिए apply किया, AstraZ AstraZeneca के trial के और इंडिया में नहीं चल रहा है, UK और ब्राजील में भी चल रहा है, AstraZeneca ने जो phase 3 trials हुए थे UK और ब्राजील के, उसके 131 COVID-19 cases के लिए efficacy data दिया है, लेकिन इंडिया में जो trials किया है, AstraZeneca ने उसके अभी तक कोई भी data नहीं दिया गया, अब आप सोचिए दोस्त Pfizer ने अपने proper data को publish किया, और फुर USA की food और drug administration department को apply करेगी, UK में apply किया, approval दिया, Pfizer अपने data को publish करने बद approval ले रही, AstraZeneca के phase 3 के detailed trial results अभी public domain में नहीं आए हैं, और उसके बावजूद AstraZeneca ने emergency use approval के लिए allow कर दिया है, already AstraZeneca बहुत सारी vaccines को manufacture करके बैठी है, और obvious सी बात है, अगर AstraZeneca vaccine manufacture करके बैठी होगी, तो कहीं न कहीं सरकार से back end से approval तो लिया ही होगा, देखी यहाँ पर बड़े level पे game होते है, AstraZeneca जब vaccine develop कर रही होगी न, शुरुवात में हो सकता है कि इसी बड़े level पे इनके dealing हो गई हो तो कहीं न कहीं लोगों के दिमाग में clarity होनी चाहिए कि यह जो दवाई है न, यह efficient है, अब देखें, lack of transparency about vaccine safety and efficiency does no good in gaining people's confidence and willingness to get vaccinated, Moderna, Pfizer और AstraZeneca ने publicly अपने trial protocol को share किया है, ओके लेकिन phase 3 trials के results को किस प्रकार से publish करना है, और इंडिया में phase 3 trials के results की safety और efficiency के basis पे उसको approval किस प्रकार से दिया जाएगा, उसके लिए clearly fixed guidelines नहीं है, US का Food and Drug Administration Department क्या बोलता है, कि there should be at least 50% efficiency and stipulated a medium follow-up duration of at least 2 months after completion of the full vaccination regimen to assess a vaccine's benefit risk possible for emergency use approval, यहनी कि USA में अगर कोई vaccine को आप market में उतार रहे हो, तो उसकी कम से कम 50% efficiency होनी चाहिए, और vaccine देने के बाद आप 2 महीने तक उस patient को monitor करोगे कि उसके अंदर भाई कोई negative symptom तो नहीं आ रहे हैं, और यह सब चीज़ें अगर सही होती ही, तो ही emergency approval मिलेगा, यह USA की नियम कानून है, इंडिया में इस तरीकी की नियम कानून के उपर कोई भी clarity है नहीं, phase 3 trial जो COVID Shield का था, वो September 21 को शुरू हुआ, और 12 नॉ को अगर USA में trials कतम होते हैं, तो 12 नॉमबर से 12 दिसंबर और 12 जन्वरी, तो 12 जन्वरी तक तो patients को monitor किया जाता है, और यहाँ पे यह जो COVID Shield extra जनेका है, वो सीधे सीधे approval के लिए apply कर रहा है, तो USA के FDA वाले जो approval norms हैं, उस तरीके के clear cut approval norms इंडिया में अभी exist नहीं कर रहा है, अब यहाँ पे सीधी सीधी बात यह है कि लोगों के दिल में क्या बात है, इसके लिए एक survey कराया गया, किसके तोरा, London-based vaccine confidence project तो अनग, यह बोलता है कि लोगों के अंदर यह intent है कि जल्दी vaccinate हो जाए, लोगों के अभी भी डर है कि भाईया, करोना उनको ना पकड़ ले, तो भाईया, intent तो है कि वैक्सीन आजा और हम अपने अंदर ही वैक्सीन ले ले और हम बच जाएं वाईरस से, लेकिन, at the same time, यह survey यह भी बोलता है कि 34% लोगों जिन्हों ने survey लिया, उन्होंने बोला कि उनको डर है कि भाईया, side effects क्या होने वाले है इस vaccine के, और 16% लोगों है कि trial इतनी तेजी से चल क्यों रहे हैं, तो किसी भी vaccine को market में introduce करने से पहले भाईया, लोगों को यह भरोसा दिलाना बहुत जरूरी है कि वो जो vaccine है, वो vaccine उनके लिए बनाई कही है, कहीं न कहीं, अब कुछ इस तरीके की बातें उठ रही है, कि already यह जो vaccine manufacturers है, vaccine manufacturers के बीच म competition लग गया है, तो Pfizer ने approval के apply कर दिया इंडिया में, तो AstraZeneca ने भी approval के लिए apply कर दिया, जबकि AstraZeneca के complete phase 3 trials के result बाहर आये भी नहीं है, और follow-up monitoring ज़्यादा होई नहीं है, तो इस competition के चलते लोगों के अंदर यह डर नहीं आना चाहिए, कि भाईया यह तो कुछ ज़्यादा ह यह तेज़ टायल चल रहे है, यह vaccine जनुएन है या नहीं है, इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है, तो यह चीज़ यहाँ पर author बोलने की कोशिश कर रहा है, फाइनली हम लोग चलते हैं, अपने last article की तरफ, यहाँ पर बात हो रही है, investing in India's youth, the skill development sector has grown in India, but has many challenges, अगर आप इंडिया की बात करो, तो इंडिया में largest youth population है, और कहीं न कहीं, हमारा जो सबसे मुश्किल टास्क यह है, कि जितनी भी population है, उसको भी या पढ़ाओ लिखाओ, उसको productive member of the society बनाओ, ठीक है भाई, अभी जो productive member of the society बनाने की जो target है, थोड़ा मुश्किल हो रहा है, 320 मिलियन 32 करोन लोग effect हुएं पैंडेमिक के दोरान, और 5 मिलियन पचास लाख लोगों की यहाँ पे नौकरिया गई है, इस situation को resolve करने के लिए proactive measures की ज़रोत है, और इन proactive measures को लेने के लिए education एक vital role play कर सकता है, तो 32 करोन learners effect हुएं, और 50 लाख लोगों की job गई है, अब यहाँ पे जो इंडिया का right to education act है, वो क्या बोलता है, free and compulsory education for 6 to 14 years people, यानि कि book और written exams के basis पे आपको free और compulsory education देनी हो उन बच्चों को जो की 6 से 14 साल के हैं, लेकिन यहाँ पे author यह बोल रहा है कि भईया यह जो book based education है ना, यह उतनी effective है नहीं, हमें करना क्या है, हमें skills पे focus करना है, आज क कि किस्विश अतापती की जो नौकरियां है ना, उनसे उन्हें अच्छे तरीके से करने के लिए जो book based learning है वो काम आती नहीं, काम आते है practical application of skills, आपने देखा होगा, जब दतर नौकरियां, चाहे आप IS, PCS की मान लिजए, SDM की मान लिजए, प्राइवेट जोकरिया मान लि ठीके, तो मैं खुद इंजीनिर हूँ और मैं यहाँ पे आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो कहीं न कहीं हम सब में से बहुत सारे लोगों में होता यह है कि हमने जो पढ़ाई करी, उस पढ़ाई को हमने अपलाई नहीं किया, जो काम हम लोग फाइनली कर रहे हैं, हम लोग अभी वो सुर्डजर लैंड वाले लेवल पर नहीं पहुँचे हैं, कि हम देखेंगे, हमारा दिल जो कहेगा हम अपने पैशन को फॉलो करेंगे, इंडिया में हम उस लेवरेज और उस लगजरी पर पहुँचे नहीं है, इंडिया में एक इंसान को जैसे वो बार Specific Skillsets and Knowledge, और इसके लिए किस प्रकार के Education format की जरहत है, Technical and Vocation, Education and Training, TVET format, Technical and Vocation, Education and Training format की जरूइत हैं यहाँ पर, ओके इसके लिए अगर आप देखो, तो इंडिया की National Education, एक मे ने-चिल डेवलेमेन पॉलिसी को लाउच किया गया यह कब? 2009 में, नै-चिल डेवलेमेंट पॉलि ने Skill India Mission launch किया और बोला गया कि India को हम लोग Skill Capital of the World बनाएंगे, कोशिश की जा रही है quality skills को लोगों तक पहुचाने में बट इंडिया की जनता इतनी बड़ी है, इतना diverse landscape है कि कुछ सालों में ये results नहीं पाया जा सकते हैं अब यहाँ पे एक report आये किसकी UNESCO State for the Education Report इसी week publish हुई क्या बोलती It focuses on vocational education and training and showcases the growth of skills development sector along with emerging challenges लेकिन इंडिया में जो ये TV-ETC related courses इना इसको ज़्यादा लोग पकड़ भी नहीं है अब देखिए आज की रेट में इंडिया के अगर बात करो तो medical के courses और खासकर engineering के courses बहुत आसानी से विलेबल है हर दूसरे शहर में हर गली कूचे में engineering college खुल गया है अब जब सब लोग को ये लग रहा है कि भईया engineering college खुला हुआ है तो चलो engineering पढ़ते हैं वो engineering पढ़ लेते हैं पैसे लाखों में खतम कर देते हैं और end में उनको उससे भी नौकरिया मिलती नहीं है यहाँ पे बात की जा रही है कि TVET related courses को चालो किया जाए यहने technical and vocational education related courses को चालो किया जाए लेकिन लोग उसको लेना नहीं चाते हैं क्यों चुकि भईया इसके साथ stigma attached है इसके साथ lack of inspiration attached है लोगों को लगता है कि भईया हम टेलरी का काम क्यों सीखें हम कारपेंटरी का काम क्यों सीखें जबकि हम इंजीनिर बन सकते हैं जबकि आज की डेट में reality दोस्तों यह है कि इंजीनिर बन के भी 10,000 की नौकरी मिलने की guarantee नहीं है और अगर आप एक अच्छे टेलर और कारपेंटर हो आप अराम सी दिन में 203 लाख महीना कमा सकते हैं मुंबई जैसे शहरों में कमा भी रहे हैं कुछ कारपेंटर और टेलर्स को मैं जानता हूँ महीने में 5 लाख रुपए कमाते है उनका set rate है ठीके ना मैं जैसे इलाके में यहां पर रहता हूँ पवई में यहां पर जो कारपेंटर्स और प्लंबर्स आते हैं वो 5-5 लाख रुपए महीने के कमाते हैं तो एक इंजीनर क्या कभी इतना अमांट कमा पाएगा कभी नहीं कमा पाएगा तो यह जो stigma जुड़ा हुआ है इस तरीके के कोर्से से कि भई हम टेलरी नहीं सीखेंगे हम कारपेंटरी नहीं सीखेंगे यह stigma गलत है इस स्टिगमा उठाने की जुरुवत है यह जो TVET वाली jobs है ना काफी अच्छी होती है हाँ यह अलग बात है कि आपको इस job में struggle करना पड़ेगा वह तो हर जगा struggle करना पड़ेगा आप business खोलिए आप engineering के थूरू कोई एच्छी company जॉइन करिए आप I.M. अमदाबाद करके कोई company एच्छी जॉइन करिए आपको तो धीरे-धीरे अब आपने I.M. अमदाबाद से MBA किया और आपने Goldman Sachs जॉइन कर लिया नियोयक आफिस तो क्या आप बैठे-बैठे उपर बढ़ते जाओगे पहले आप analyst बनोगे फिर आप associate बनोगे फिर senior associate बनोगे फिर vice president बनोगे फिर president बनोगे तो भाई आप भले ही एक investment बनकर बनके USA में जाते हो पर महनत तवाबो करनी पड़ेगी उसी तरीके से इस TVET graduates के लिए भी है तो भाई यह TVET graduate आप बनोगे दीरे-धीर आप अपना level में उपर उठोगे बाद में कहो आपना खुद का धंदा business डाल दो तो जो TVET graduates की entry level jobs है ना कभी-कभी university की entry level jobs के बराबर होती है तो university level की जो jobs होती है उनसे जो तनखा मिली और TVET graduates की जो job होती है उनसे जो तनखा मिली कभी-कभी TVET वालों की तनखा university से ज़ादा होती है और बराबर almost हो ही सकती है फिर vocational streams वाले लोगों को नौकरियां मिलना ज़्यादा आसाम है when compared to university graduate अगर आप university से BA, B.Sc, B.Tech अगर कोई course करके निकले हो हो सकता है आपको नौकरी मुश्किल से ना मिले चुकि आप कोशिश करोगे कि एक बड़ा सा office हो, अच्छी सी बैठने की जगा हो computer मिले internet के साथ, और एक TVET वाला graduate जिसने tailoring का, carpentry का शौक किया है, उसको तुरंट tailor के यहाँ पे एक helper की मदद मिल जाएगी, धीरे धीरे वो उस चीज़ को सीखेगा, वो सकता है शुरुआत में किवल 2-3 नजार पर महिने पर काम करेगा, और बाद में कोई भी काम यहाँ पर छोटा नहीं है, हर काम बढ़ा बाता है, एक समय के बाद, अगर आप उसमें अपनी पकड़ बैठा लेते हैं, फिर बात की जाएं यहाँ पे national education policy, national education policy यही कर रहा है, कि सारे learners को 2050 तक 50% से ज़ादा vocational education हमको provide करनी है, स्कूल को यह बोला गया है, कि आप class 6, grade 6 से vocational education provide करना शुरू करिए, और जो उस local economy और local community की बीच में dominant vocational craft है, उसको implement करिए, skill development system ले के आईए, तो अगर हमको national education policy के mission को पूरा करना, vision को पूरा करना है, तो एक coordination mechanism लाना पड़ेगा, जिसके तुरू inter-ministerial cooperation की जुरुत है, overall holistic basis पे skill development हो सके, और vocational education system साथ में मिलके काम करें, तो यह था analysis दोस्तों, आईए बापा कुछ सीखने को मिला होगा, thank you for watching, have a great day, वीडियो को like और share की मिना मच जाहिएगा, goodbye.